मैं हूँ आपके साथ इंशान नेशनल डूड़ी 24 पे आप सभी का बहुत बहुत स्वावत बता दिये हो सीजन खत्मों चुका है 72 दिन लॉक अप में गुजारने के बाद मुनवर फारुकी शो के विनर बन चुके है वहीं बीते दिन जीत के जशन में दो अलग अलग नजारे भी देखने को मिले सबसे पहले बात डोंगरी में हुई बतारे भवे स्वागत की वहीं पेशे से स्टेंढ अप कॉमेडियन मुनवर फारुकी ने शो में जाने से पहले ये वादा किया था कि लॉक अप की पहली टुफी तो डोंगरी में ही आएगी मुनवर ने जो वादा किया था वो निभाया भी शो की शुरुआँ से मुनवर को शो का मास्टर माइन कहा जा रहा था वो जीत के पिरवल दावेदार बताये जा रहे थे शो को जीतने के बाद मुनवर फारुकी जब डोंगरी पहुंचे तो वहां का नजारा देखने लाएक था दोगरी में मुनवर का स्वागत धूम धाम से हुआ उनकी गाड़ी के साथ साथ फेंस का भी काफला बराबर उनके साथ भारी भीर के साथ चल रहा था मुनवर ने भी अपने फेंस को ना उमीद नहीं किया गाड़ी का रूफ टॉप खोल कर वो बाहर निकले अपनी ट्रॉफी की जलक भी अपने फेंस को दिखाई मुनवर चलती गाड़ी में खड़े थे और उनके आस पास था फेंस का हुजूम ये सोशल मीडिया पर कुछ और वीजियो भी वाइरल हो रहे हैं जिन में से मुनवर अपनी मा के साथ नजर आ रहे हैं बेटे की जीत पर उनकी बीमार मा भी फूले नहीं समा रही है तो एक वीजियो में मुनवर को अपने घर में साली ब्रिशन के काटते भी देखा जा सकता है इसके बाद में रात में एकता कपूर ने भी अपने शो लॉक अप का सक्सेज बैच भी होस्ट किया जहां तमाम तीवी स्टार भी पहुंचे अब इस सक्सेज बैच की हाइलाइट भी देख लीजिए लग अप होस्ट कंगना रनौत ने अपने सुपर ग्लामर अंदाज से पार्टी का टैंप्रेचर हाई रखने में कोई कसर नहीं छोड़ी लाइट कलर के थाई हाई स्लिप गाउन में कंगना बेहत स्टार्निंग दिख रही थी तो वहीं शोग के विज़े था मुनवर ब्लैक शर्ट और ब्लू डेनिम जीन्स पहने कैजूल लुक में पहुंचे खास बात ये रही कि इस पार्टी में मुनवर की रूमन गर्फ्रेंड नाजिल भी पहुंची वाइट शॉर्ट रेस में नाजिल काफी खुब्सूरत दिख रहींगी मुनवर के कई फैंस नाजिल के फोटो और वीडियो भी सोशल मीडिया पर पोस्ट कर रहें इसके अलावा जेलर करट कुंडरा अपनी गर्फ्रेंड तेजस्वी पिरकाश के साथ सक्सेस वेच में आए कुंडली भाग्य एक्टर कुनम पांडे सहिट कई टीवी स्टार्स को इस सक्सेस पार्टी में रेट कॉर्पेट स्पोर्ट किया गया